बच्चा आज के इस लेक्चर के अंदर हम लोग Mind Map पढ़ रहे हैं organic chemistry का। ये ट्वेल्थ क्लास के बच्चों के लिए है कि ट्वेल्थ क्लास के बच्चों को ऑर्गेनिक को किस तरह से पढ़ना है बेटा, कैसे आप पूरी ऑर्गेनिक में फुल बाय फुल नंबर ले सकते हो, कैसे आप जीरो से हीरो बन सकते हो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ऑर्गेनिक को आपको अगर पढ़ना है बेटा तो सही तरीका पढ़ने का यही है। ध्यान से देखो कैसे पढ़ना होता है। सबसे पहले ऑर्गेनिक को जब आप पढ़ते हो बेटा, आपको पहला काम होता है नेम रिएक्शन को पढ़ना। नेम रिएक्शन आपको बहुत अच्छे से आनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन भी आता है, इनडायरेक्ट क्वेश्चन भी आता है। क्लियर है इतना? उसके बाद आपको यहाँ पर पढ़ना है, जैसे ही नेम रिएक्शन खत्म होएँगी उसके बाद हम पढ़ेंगे यहाँ पर distinguish test, जहाँ से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, ठीक है। अब distinguish test जैसे ही बेटा हम लोग करेंगे उसके बाद मैं आपको कुछ फंक्शंस बताऊंगी रिएजेंट्स के, मतलब हम पढ़ेंगे रिएजेंट्स को, ठीक है। जैसे ही रिएजेंट्स को हम लोग पढ़ेंगे उसके बाद हम पढ़े, पढ़ेंगे यहाँ पर complete the reaction, complete the reaction या फिर जो आपके पास conversion है बेटा, conversion और कंप्लीट द रिएक्शन दोनों हम यहाँ पर बात करेंगे। और वो दोनों जो आपके पास पार्ट बनते हैं वो किसके पार्ट बनते हैं, ये जो हमने तीनों पढ़े हैं ना, नेम रिएक्शन आपके पास है बेटा, आपके पास distinguish test है, रिएजेंट है, इन तीनों जब आपको ये तीनों आ जाते हैं उसके बाद ये क्वेश्चन बड़े इजीली आप लोग सॉल्व कर पाते हो। कैसे करने हैं, किस तरह से आपको सोचना है, वहां पर मैं आपको इसके बारे में बहुत अच्छे से बताऊंगी। क्लियर है? जैसे ही आपके पास हो जाएगा ये, उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर REASONING QUESTION पढ़ना है। REASONING QUESTIONS को पढ़ेंगे। अब REASONING QUESTION किसके ऊपर डिपेंड करते हैं, आपकी फिजिकल प्रॉपर्टीज के ऊपर बेस हैं ज्यादातर, ठीक है। प्लस में रेजोनेंस से रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चंस आपके पास आते हैं, उन दोनों को हम REASONING QUESTIONS के अंदर कवर अप करेंगे, ठीक है। अगला जो इंपॉर्टेंट पार्ट आप, आपका यहाँ पर रहने वाला है बेटा, वो आपके पास रहेगा, अ, मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट जो आपकी एसिडिक प्रॉपर्टीज हैं। मतलब यहाँ पर हम क्या पढ़ेंगे, ऑर्डर वाली चीजें पढ़ेंगे। ऑर्डर का मतलब है हम पढ़ेंगे सॉल्युबिलिटी का ऑर्डर क्या होता है, हम पढ़ेंगे बॉइलिंग पॉइंट के ऑर्डर का कैसे देखा जाता है, एसिडिक स्ट्रेंथ किसकी कम होती है किसकी ज्यादा कैसे देखेंगे, बेसिक स्ट्रेंथ किसकी कम है किसकी ज्यादा है। तो ये सब ऑर्डर है, वो सब हम क्या करेंगे एक ही साथ पढ़ेंगे, सभी ऑर्डर एक साथ, ताकि इस तरह का क्वेश्चन किसी भी तरह का आ जाएगा तो वहां पर कंफ्यूजन खत्म हो जाएगा।
ठीक है, उसी के साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट तीन नंबर का क्वेश्चन जहाँ से आता है बेटा, वो आपके पास होते हैं ऑर्गेनिक रिएक्शन के mechanism. Mechanism most most important है, ये आपको इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म है, वो आपको यहाँ पर पढ़ने ही पढ़ने हैं। ठीक है, तो ऑर्गेनिक को पढ़ने का ये तरीका होता है। साथ में एक आपके पास यहाँ पर रहता है जिसे हम क्या बोलते हैं, मिसलेनियस बोलते हैं। ठीक है, मिसलेनियस का मतलब है एक दो पॉइंट जो ऊपर से छुट गया है बेटा, वो आपका यहाँ पर कवर अप आपके पास हो जाता है। तो ऑर्गेनिक को सही तरीके से ऐसे पढ़ा जाता है, नेम रिएक्शन, distinguish test, जो चारों चैप्टर्स के कंबाइन करके होते हैं। ठीक है, आपका alcohol वाला चैप्टर है, haloalkanes वाला चैप्टर है, एल्डिहाइड वाला चैप्टर है, amines वाला चैप्टर है, वो चारों चैप्टर बेटा इसी चीज के अंदर आपके कवर अप हो जाएँगे। ठीक है, तो आज से ही हम लोग शुरुआत कर रहे हैं नेम रिएक्शन से। नेम रिएक्शन दो दिन में कंप्लीट करेंगे, आधी आधी, ताकि आपको याद हो जाए। एकदम भागेंगे नहीं ताकि मैंने ज्यादा करा दिया आप कर नहीं पाओ। आप आराम से आधा घंटा दो घर पे, आराम से आप बेटा अपनी सेवेंटी आउट ऑफ सेवेंटी है पूरी chemistry के अंदर आप लेकर आ सकते हो। ठीक है, तो बने रहिएगा, शेयर जरूर करना है अपने दोस्तों के साथ ताकि आपके साथ साथ उनका भी फायदा हो बेटा। लास्ट वाला चैप्टर बचता है, इसी में एक पॉइंट बढ़ा भी सकते हो, वो आपके पास रहेगा biomolecules के लिए।